Apollo Tyres के ऊपर फ्रेश एंट्री कराने के बाद सपोर्टेड वीडियो भी अपलोड किया हूं और मैंने आपको बता दिया था जब स्टॉक दो सौ लेवल पे था, जब हमारी दो सौ पाँच पे एंट्री हुई थी, दो सौ दस पे हुई थी, दो सौ पच्चीस पे भी हुई थी दोस्तों Apollo Tyres के अंदर बाइंग। और इस बाइंग के बाद जो मैं शॉर्ट टर्म टारगेट दिया था ये दो सौ पच्चीस professional short term target Apollo Tyres के अंदर दो सौ चालीस। और जब मैं वादा किया था आप लोगों से कि दोस्तों दो सौ चालीस टारगेट अचीव होने के बाद मैं खुद वीडियो अपलोड करूंगा, अपलोड करके बोलूंगा कि अपोलो टायर के अंदर रुकना सही है या नहीं है, और उसके बाद अगर कुछ फ्रेश बाइंग दिखा तो मैं खुद दूंगा, ऐसे मैंने खुद बोला और वादे के माफिक आज मैं वीडियो अपलोड भी कर रहा हूँ। Apollo Tyers के अंदर जो भी मेरे कहने पे एंट्री लेकर चल रहे हैं दोस्तों, सभी लोगों को प्रॉफिट बुकिंग हुआ है। तो मेरा सजेशन ये है कि आप Apollo Tyers में काम मत करिए। जो वीडियो नहीं देखकर Apollo Tyers के अंदर फॉर एन एग्जांपल दो सौ पैंतीस, दो सौ छत्तीस, दो सौ अड़तीस या दो सौ चालीस पे भी एंट्री कर चुके हैं दोस्तों, स्टॉक के अंदर थोड़ा रिवर्सल होने वाला है। इस रिवर्सल होने के बाद ही स्टॉक फिर सपोर्ट पकड़ के रैली देने वाला है। तो मैं सजेस्ट ये करना चाह रहा हूँ, जो भी ऊपर लेवल पे खरीदे, मैं डरा रहा नहीं हूँ, मैं पैनिक नहीं कर रहा हूँ, आपने गलती कुछ नहीं की, पर आपने जो पोजिशन पकड़ा वो पोजिशन सही नहीं है, क्योंकि वहाँ से रिवर्सल का पोजिशन बन रहा है। और मैं रिवर्सल जाते हुए एवरेज बताऊंगा, कैसे काम करना है डिटेल ही बताऊंगा। तो चलिए आगे बढ़ जाते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं मोहम्मद सोहेल, आपके सामने स्टॉक पे बात कर रहा हूं Apollo Tyers. अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। Apollo Tyers का ये वन डे का कैंडल चार्ट है दोस्तों, national stock exchange. Previous time जो हम लोग एवरेज स्ट्रेटेजी की बात कर रहे थे वो था एक सौ अस्सी। उसके बाद हम लोगों की जो एंट्री हुई है यहाँ पे ब्रेकआउट लेवल पे जो इसने सपोर्ट पकड़ा था, इसी ब्रेकआउट पे हमारी एंट्री हुई थी। हमारी एंट्री दो सौ पाँच पे भी हुई है, दो सौ दस पे भी हुई है। वो था mid of bottom fishing and mid of consolidation, loose candle formation, clubbing, उसके बाद रैली देखने को मिली। जैसे ये रिवर्सली जा रहा था उसके बाद इसे जो रैली भी देनी थी उस तरीके से रैली देनी थी तो ये नहीं दे रहा था। और मैंने आपको इधर एंट्री कराए बाद इधर भी वीडियो अपलोड करके बता दिया था दोस्तों, एंट्री ले लीजिए, दो सौ दस भी मिला एंट्री ले लीजिए, दो सौ पंद्रह भी मिला एंट्री ले लीजिए। उसके बाद टारगेट हमारे दो सौ पच्चीस इधर भी अचीव हो चुके, फिर से हमें बाइंग पोजीशन मिला, इधर भी दो सौ पच्चीस अचीव हो चुके। आज दो सौ चालीस हमारा फाइनल जो ब्रेकडाउन लेवल है वो अचीव हो चुका। अब previous breakdown, front breakdown, final breakdown जो देखने को मिला, पूरे के पूरे टारगेट अचीव हो चुके। अब ये पूछ रहे हैं सोहेल भाई दो सौ चालीस तो अचीव हो चुके, क्या स्टॉक अभी आगे बढ़ सकता है? तो दोस्तों मैं सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ स्टॉक जो अभी आगे बढ़ेगा, अभी आगे बढ़ेगा दोस्तों। कब तक आगे बढ़ेगा? दो सौ चालीस से लेके दो सौ छप्पन तक का रैली है, दो सौ छप्पन तक का रैली है, जिधर हमारा एक फाइनल ब्रेकडाउन लेवल है। यह रैली इसलिए देगा बायर को कैच करने, क्योंकि ऑलरेडी ओवरबॉट जोन में चल रहा है, अबाउ सिक्सटी आर एस आई। अब ये कितना भी ऊपर जाए रिवर्सल तो इसे नीचे होना ही है। M A C D already plus level पे क्लबिंग पे आ गया है, तो आगे चल के भी क्लब होगा। जो आगे की रैली होगी रिस्क रैली होगी। इस रैली में अगर एंट्री लेना चाहते हैं तो हाथ जलने वाले हैं, इसीलिए मैं सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ। क्लीन प्रॉफिट हुआ है हमें बस है दोस्तों। और फिर से फ्रेश बाइंग देखने को मिलेगा तो मैं खुद वीडियो अपलोड करके बताऊंगा फ्रेश बाइंग कहाँ पे करना है। पर रिवर्सल में जो ब्रेकआउट लॉन्ग बना है इधर तो दो सौ पाँच ही हमें फिर से फ्रेश बाइंग है दोस्तों।
ये मेरा टेलीग्राम चैनल है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए।
Apollo Tyres का ये पंद्रह मिनट्स का इंट्राडे कैंडल चार्ट है, national stock exchange. Apollo Tyres एक ऐसा स्टॉक है दोस्तों, पकड़ा तो पूरा बाइंग ही पकड़ेगा, पकड़ा तो पूरा सेलिंग ही पकड़ेगा। अगर वो इंट्राडे नहीं देना चाह रहा है तो नो मूवमेंट ही देगा, पूरा दिन सताएगा दोस्तों। उसी तरीके से जो कंसोलिडेशन अभी के लिए चल रही है ना, इस कंसोलिडेशन कैंडल में, आर एस आई में और एम ए सी डी में जो कंसोलिडेशन चल रही है, इसके रैली पूरी कल के दिन बाइंग ही होने वाली है। तो बाइंग जैसे ही साठ आर एस आई पार कर जाएगा, बाइंग हमारा रिस्क होगा। तो जब तक साठ आर एस आई पार नहीं करता, साठ आर एस आई पार नहीं करने से पहले हमें बाइंग लेनी है। साठ आर एस आई पार करने के बाद हमें सेलिंग प्रेशर पे चले जाना है दोस्तों। Eighth June twenty twenty one Wednesday Apollo Tyres का क्लोजिंग है दो सौ छत्तीस पॉइंट दस पैसा। ये मैं टारगेट निकाल रहा हूँ for ninth June twenty twenty one Wednesday के लिए। वेनसडे के दिन आपको मेरे लेवल्स पे बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले या सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, आप मेरे target and stop loss live market में लेकर चल सकते हैं दोस्तों।